हेला नल्कम दोस्तों आप से विए एक और फिर स्वागत है टेक टॉक्स भाई देव के एक और फ्रेस वीडियो में दोस्तों आज किस वीडियो लोग बात करेंगे इस अमेजिंग फॉनर के वी 20 के बारे में जो की हो सकता है वह सकता है यह लॉंच होगा इंडिया के अंदर तो कुछी दूनों के अंदर यह अंडियागी आजाएका जो कि आएगा आएगा और डॉस्तों है नहीगा व्हाय वह की तीम वह बहुत ही काम कर रही है बहुत ही क्ने लाहिग काम कर रही है दोस्तों इस होन की कॉप्लिटली बात करते हैं और ょक्या-कैस के इसके यह ताइफ गर दूस्तों खुड़ने पर यह पड़ा हमारा फोन निकलता है यह पर मिलता है यहां पेपर वर्क है और दोस्तों यहां पर हमें एक ट्रांस्पेर्ट कवर भी देखने मों मिलेगा और दोस्तों यह चाइनीज वेरिंट जिसकी मैं बॉक्सिंग आपको वॉइस नहीं मिलने वाले हमारे कुछ अलग से होने वाले तो दोस्तों यह डॉक्षान ना देते हैं अब दोस्तों चार्जर की बात कि यहाँ पर हुआ है तुत यहां पर है थैप रहरे की जानवें टाइप चरड़िए है तो यह तो जखने आप दहुत नेबाएं और इस नहीं गाल मिलता है 6.4 इंचिस का IPS LCD Full HD display देखने हों मिलता है और यहां पर दोस्तों एक होल भी है camera के लिए 4.5 mm का होल है और उस होल के इंदर 25 Megapixel का Sony का sensor लगाया है और दोस्तों दूर से देखने पर होल दिखता ही नहीं है जैसे कि यहां पर in display camera या फिर अंडर दिजाइन किया और दोस्तों में दूसरा थीसरा फोन है जो कि पंच होल्ड टेक्नोलोजी उसके साथ में देखने हों मिलता है दोस्तों इसके इंदर साथ-साथ में और भी अच्छी चीज़ें और आट जीवी की रेम वाला फोन है तो यह फिद्व फ्यूचर से होने वाले और चैन्जी वाले विरिंट भी हमें आपर देखने हों मिलता है अगर इसके बेस्ट की प्राइजिंग की बात करें तो दोस्तों वह मतलब होती है करीबन थीसजार के आसपास जो कि दोस्तों लगाव है और उसके दो जो टेक्सर डालब है वी सेप में कुछ टेक्सर है दोस्तों जो की मतलब बहुत ही अलग लग उसे उन्होंने कुछ ट्राइग किया जिसके रूब इस्चीज को बनाया है हम इसे किसी भी यही देखने हों मिलेगा जो कि दोस्तों में नीचे की पाता भी और चेंज भी होता है तो दोस्तों में बहुत ही सही है पीछे की तरफ हमें एक 48 Megapixel का Sony का IMX वाला सेंसर देखने हो मिल जाता है और उसके साथ में जो दूसरा वाला कैमरा है वह दोस्तों टैप को रिकुनाइज करने के लिए और साथ साथ में टीओ वाला टाइम प्लाइट वाला कैमरा देखने हों मिल जाता है जो कि दोस्तों में थ्रीडी इमेज को क्याप्चर कर सकता है उसके साथ में दोस्तों यह जो कैमरा है 48 Megapixel वाला से हम 960fps तक की स्लो मोशन वाली वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं और दोस्तों 3D वाले कैमरे से हम यह इमोजी को पुट कर सकते हैं और दोस्तों यह वाले फोटो को बना सकते हैं और दोस्तों यह बहुत जदा यूसफूल कैमरा है जो कि आज कल हमें बहुत से महंगे फोन के देखने हो मिल रहे है और दोस्तों यह 48 Megapixel वाला कैमरा ही यह अखेला ही बहुत सारे काम कर फिर जो लैंस ब्लर वाले से से स्टम में वो सब कुछ दोस्तों हमें सिंगल सेंसर में देखने हो मिल जाएंगे अब दोस्तों कुछ कैमरा सॉप्ट सा आप लोग देख लिजे तब तक मैं इसकी प्राइजिंग की कुछ टीटेल आप आप लोगों बता देता हूं दोस्तो इसके अंदर जो 6GB और 128GB वाला वेरियंट वह एक बेस वेरियंट है दोस्तों उसकी प्राइजिंग है मतलब चाइना के अंदर 2999 यूँआन है जो की 30,000 के आसपास होती है दोस्तों भूती सही प्राइजिंग है मतलब 6GB एक 120GB वाला बेस वेरियंट है और दोस्तों टीसे दोस्तों उसकी प्राइज इंडिया के अंदर 35,000 के आसपास कुछ होती है और दोस्तों जो हाइस वेरियंट की बात करें तो वह दोस्तों 8GB और दोस्तों 256GB स्टोरेज के साथ में जिसकी चाइना की प्राइज च्यार अजार यूवान है जो कि इंडिया मात आते चालिस या वाला है और इसके तरब से इसके अंदर हमें योयो एसिस्टेंट देखने हो मिलता है हुआवे होना की तरब से और दोस्तों उसके साथ साथ में हमें आपर लिंक टर्बो टेक्नोलोजी भी देखने मिलती है जिसके तुरू हमारा NFC जो मलब NFC के साथ साथ में LTE और Wi-Fi वा 2020 से नवर है और 29 को चायना केंदर की लांच हो चुका है और 22 जनवरी मतलबि है इंड्या के लांच हो सकता है तो दोस्तों बता हुए है PON कैसा लगया रद्ड़ आप इस फं को बिलती डियए और और इसंस वीडियो को फटा डे लिए को फोर को ना बहुत ही मय Ol द cit in कि आपको सारी इंफोर्मेसिन मिलती रही कि ये फोन इंडिया के दर कब आएगा या फिर कब आने वाला है एट लास थैंक्स रहुत जी